बदलना कौन चाहता है, मजबूर कर देते हैं लोग।
हेलो ब्यूटीफुल पीपल, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? tarot lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। तो गाइस लेकर आई हूँ candle wax reading और आज आपके पर्सन जो आपसे बहुत सारी चीज़ें शायद छुपा रहे हैं, उन छुपी हुई चीज़ों को, उन छुपी हुई बातों को, उन छुपी हुई भावनाओं को आज मैं इस candle wax reading में आपके सामने उजागर करने वाली हूँ। यानी कि बहुत सारे ऐसे राज होंगे, बहुत सारी ऐसी बातें होंगी जो वो, अ, छुपाते जाते हैं, आपसे शेयर नहीं कर पा रहे हैं, तो वो चीज़ें क्या है, इसी पर आज की candle wax reading होने वाली है। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जो भी इमेजेस यहाँ पर निकल कर आएंगे, जितनी भी तस्वीरें निकल कर आएंगी, वही चीज़ मैं आपको बताऊंगी। कुछ चीज़ें जो मुझे इंट्यूशन में आएगी वो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आपके पर्सन के साथ मैं कनेक्ट होने वाली हूँ इस रीडिंग के ज़रिए, तो आप हो जाइए पॉजिटिव। उनके साथ बिताए हुए हसीन लम्हों को याद कीजिए, उनके साथ, आ, जो प्यार भरे पल आपने संजोए हैं, बनाए हैं, उन पलों को याद कीजिए। बुरा जो भी हुआ है, उन्होंने किया है या आपने किया है, उन चीज़ों को कुछ देर के लिए ही सही अपने दिमाग से और अपने दिल से हटा दीजिए गाइज, क्योंकि रीडिंग हम जब भी देखते हैं, सुनते हैं, तो उस वक्त हमें, अ, पॉजिटिव एनर्जी में रहना पड़ता है। हमें, हम अगर दुखी रहेंगे, हम अगर दर्द में रहेंगे, तो वही वाइब्रेशन ईश्वर के पास जाएगी, वही वाइब्रेशन आपके पर्सन के पास भी जाएगी। इसीलिए हमेशा बुरे पास्ट को भूलकर नई ज़िंदगी की शुरुआत और फ्यूचर को स्ट्रांग कैसे बनाना है, खुद को हील कैसे करना है, इन सारी चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। तो मैनिफेस्टेशन, दुआएं, पॉजिटिविटी के साथ चलिए अब स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग और आपको बताते हैं कि आपके पर्सन आखिर आपसे क्या छुपा रहे हैं जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। यूनिवर्स, हम इस रीडिंग को शुरू कर रहे हैं। आपका आशीर्वाद, आपकी कृपा और गाइडेंस हमें दीजिए और बताइए कि क्या ये व्यक्ति वास्तव में कुछ छुपा रहे हैं जो जानना बहुत ज़रूरी है। क्या कुछ ऐसा है जो राज है? क्या कुछ ऐसा है जो ये व्यक्ति जानबूझकर छुपा रहा है? क्या कुछ परेशानी है, कुछ भावनाएं हैं जो इसे व्यक्त करनी है, जो ये सामने से आकर अपने पार्टनर को नहीं कह पा रहे? क्या बातें हैं, क्या वो राज है? यूनिवर्स, हमें जानना है इस रीडिंग के ज़रिए। हमें खुले रूप से बताइए यूनिवर्स, क्या चल रहा है इस रिलेशनशिप में, क्या चल रहा है इस रिलेशनशिप को लेकर, ये व्यक्ति कैसा महसूस कर रहे हैं, सब कुछ हमें जानना है। अल्फ़ाबेट डी निकल कर आया है, साथ ही अल्फ़ाबेट पी निकल कर आया है गाइस। अल्फ़ाबेट ओ, <clears throat> जिस रफ्तार से, जिस जिस स्पीड से जो है ड्रॉप्स गिर रहे हैं और कुछ संकेत यहाँ पर आ, मिल रहा है मुझे, हार्ट भी निकल कर आ गया, हार्ट शेप भी यहाँ पर आपकी नज़रों के सामने है, बन चुका है। अल्फ़ाबेट सी और एल भी इम्पॉर्टेंट नज़र आया है। ऐसा लग रहा है कि कोई एक ऐसे चक्रव्यूह में फंस गया है, क्योंकि गोल गोल जो सर्कल वाला इमेज यहाँ पर बार बार बन रहा है, उससे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन आपसे कहना चाह रहे हैं कि कुछ ऐसा हुआ है मेरे जीवन में या कुछ ऐसा चक्रव्यूह सा है जिससे निकल पाना आ, मेरे लिए बहुत ही <clears throat> मुश्किल हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि लकीरें खींच दी गई है जिससे आगे बढ़ने की या तो इनमें क्षमता नहीं है या इनको इजाज़त नहीं मिल रही। अल्फ़ाबेट एन भी निकल कर आया है स्मॉल लेटर में, पर देखो जो सर्कल बना था वो सर्कल अभी टूटा है गाइस। तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन कहना चाह रहे हैं कि जो अभी चल रहा है, जो प्रॉब्लम्स है, वो उसका जल्दी ही सॉल्यूशन ये निकालेंगे या उसका जल्दी ही निपटारा ये व्यक्ति करेगा। ये एक बहुत बड़ी बात हो सकती है गाइस। आपके पर्सन और आपके बीच में कुछ चीज़ों की या तो लकीरें हैं या कुछ चीज़ें ऐसी लिमिट कर दी गई है जिसको निकलना, जिसे भेद पाना कहते हैं ना कि चक्रव्यूह को भेद पाना हर किसी के लिए संभव नहीं होता, पर चक्रव्यूह बनकर यहाँ पर टूटा है। कहने का मतलब है कि ये व्यक्ति बहुत जल्द इन सारी समस्याओं से निकल जाएगा। जितनी भी रुकावटें अभी हो रही है उन रुकावटों का समाधान आपके पर्सन डेफिनेटली करने वाले हैं। एक क्वेश्चन मार्क आज बहुत समय के बाद यहाँ पर नजर आ चुका है। अल्फ़ाबेट एस भी निकल कर आया है, अल्फ़ाबेट आर भी, बहुत सारे अल्फ़ाबेट्स हैं आज, आर भी निकल कर आया है। शायद ये व्यक्ति आपको एक प्रॉमिस कर रहे हैं या दिलासा आपको दे रहे हैं, वादा यहाँ पर कर रहे हैं कि तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है, या तो मैंने हल निकाल लिया है या तो मैं बहुत जल्द कुछ ऐसा करने वाला हूँ जो मुझे रोक नहीं सकता। उस लकीरों से पार होता हुआ ये व्यक्ति मुझे यहाँ पर इमेजेस में दिख रहा है, जो आप दोनों के बीच में जो एक समस्या की लकीर या फिर जो दीवार की जो लकीर यहाँ पर दिखी थी मुझे, चक्रव्यूह नजर आया था, सर्कल नजर आया था, वो अब नहीं रहा, वो टूट चुका है। इस व्यक्ति का एक बहुत बड़ा कन्फेशन यहाँ पर नजर आता है, जैसे कि आपसे कहना चाह रहा हो कि मैं तुम्हें लेट गो नहीं कर पा रहा या मैं तुमसे मूव ऑन नहीं हो पा रहा। जी हाँ, कुछ परेशानियों का जिक्र भले ही इस व्यक्ति ने किया है, पर ये व्यक्ति अपने दिल पर हाथ रखकर ये कह रहे हैं कि समस्याओं से बड़ा तुम्हारा प्यार है, समस्याओं से बड़ी तुम्हारी यादें हैं और उससे मैं नहीं निकल पा रहा। अल्फ़ाबेट यू भी नज़र आया है गाइस। इन्हें ऐसा लग रहा है कि समस्याएं सिर्फ इनकी तरफ से नहीं, कहीं ना कहीं समस्या आपकी तरफ, आपकी परिस्थिति को भी जो है ये व्यक्ति सोचता है कि हम दोनों के ही अंदर जो है समस्याएं हैं, हम दोनों के ही जीवन में समस्याएं हैं, पर उससे हम निकल सकते हैं। कुछ देर के लिए अलग होना या कुछ समय के लिए जुदा होना ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ये आपसे समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि जो अभी हम दोनों भुगत रहे हैं, जो भी अभी हम दोनों के जीवन में चल रहा है, उससे हम निकल जाएंगे। एक आश्वासन दिलाती हुई रीडिंग आज मुझे जो है दिख रही है कि आपके पर्सन बहुत आश्वस्त है या बहुत भरोसे में है कि कोई ना कोई तो जो है ये व्यक्ति कुछ तो ऐसा करेगा ही जिससे जो है आपकी और इनकी जो है रिलेशनशिप में जो दूरियां है वो ख़त्म हो जाए। गाइज, मैं ये समय आता हुआ देख रही हूँ, ये व्यक्ति उस समय के इंतज़ार में है जब ये सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करके उस प्रॉब्लम को ही जड़ से हटाकर आपके करीब, आपके साथ एक करीबी रिश्ता जोड़ने का आश्वासन, भरोसा आपको देना चाह रहा है। ये व्यक्ति भले ही दुनिया से अपनी नज़रें फेर सकता है, ये व्यक्ति दुनिया से अलग हो सकता है, पर इसके लिए ये कठिन हो रहा है कि वो आपको भूल जाए, आपसे मूव ऑन हो जाए, आपसे अलग होकर ये व्यक्ति आगे बढ़ जाए, ये इससे नहीं हो पा रहा। इसके लिए सबसे कठिनाई वाला समय अभी चल रहा है जहाँ पर इस व्यक्ति ने हाथ खड़े कर दिए हैं, इस व्यक्ति ने सरेंडर कर दिया है आपके सामने।
काला ड्रॉप गिरा एक। नतमस्तक जिसे हम कहते हैं ना कि किसी के सामने अपने आप को समर्पित कर देना। इन्हें शायद शुरुआत में ये लगी थी कि आपसे ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम्स जो है इनकी ज़िंदगी में चल रही है वो आपसे भी बड़ी है। शायद आपको आपसे अलग हो जाना या आपको अपनी ज़िंदगी में ना रखना, आपको दूर भेज देने से इनकी समस्याएं समाधान हो सकती है, पर शायद कहीं ना कहीं इस व्यक्ति को अब ये एहसास हो चला है कि इतना आसान नहीं होता है किसी को दिल में सजाकर, किसी को मन में बिठाकर, किसी के साथ रिश्ता बनाकर उससे मूव ऑन हो जाना, उसकी यादों को मिटाकर अपनी दूसरी ज़िंदगी की दूसरी समस्याओं में उलझ जाना, ये इतना आसान नहीं है। पहले एक समस्या थी, अब दो समस्याएं यहाँ पर इनकी ज़िंदगी में है जो ये आपसे कहना चाह रहे हैं कि अब क्या करूं। सवाल आया था ना यहाँ पर, क्वेश्चन मार्क दिखा था कि अब मैं क्या करूं। अब तो पहले तो सिर्फ आपके साथ रिश्ता बनाना एक कठिनाई, इनके लिए एक चैलेंज था। अब तो यहाँ पर दो चैलेंज है। एक तो ये उन लकीरों के अंदर है, उन चक्रव्यूह के अंदर है फंसा हुआ, उससे भी निकलना है, आपको भी पाना है, आपको भी हासिल करना है। यानी कि दो दो चैलेंजेस के बीच में जो है ये व्यक्ति है, पर ये एक दृढ़ संकल्प में नजर आया है कि मैं पार कर जाऊंगा। मैंने आपसे शुरुआत में ही इस रीडिंग के मैंने आपसे कहा था कि ये एक आश्वासन या कह लीजिए एक भरोसा दिलाने वाली candle wax reading आज दिखी है मुझे। मतलब ये गिव अप करने को तैयार ही नहीं है आपका पर्सन, ये तो एक्सेप्ट करना चाह रहा है चैलेंजेस को जो है ये बिल्कुल साहस के साथ, मजबूत इरादों के साथ, भरोसे के साथ ये व्यक्ति चैलेंजिंग मोड में नजर आया है। आपको लेकर इनके दिल में बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही मुलायम या कह लीजिए कोमल भावनाएं रखता है ये व्यक्ति आपको लेकर। ये व्यक्ति आपसे ये भी चाह रहे हैं कि क्या आप इनकी मदद कर सकते हो या क्या आप इनको सपोर्ट कर सकते हो। कहीं ना कहीं आप पर भरोसा करता हुआ ये व्यक्ति नजर आया है कि अगर इसने वो एक्शन ले लिया, इसने अगर वो कदम उठा लिए जो आपके लिए है, तो क्या आप इस व्यक्ति का साथ दोगे या फिर आप अपने परिवार की सुनोगे, आप दूसरों की सुनोगे? आपका ट्रस्ट इस व्यक्ति पर क्या बरकरार रहेगा? क्या आप बंद आंखों से इस व्यक्ति को स्वीकार करोगे? क्या आपकी तरफ से मौका मिल सकता है? क्या आप इनके दुख वाले दिनों में इनका साथ दे पाओगे? क्या आप हंसी खुशी इनके साथ जैसी ज़िंदगी है वैसा काट पाओगे? यानी कि प्रश्न बहुत है, प्रश्नों का खेल यहाँ पर चल रहा है आपको लेकर।
आपका कहीं ना कहीं अटेंशन पाने का मन होता है इस व्यक्ति को। आप इन पर ध्यान दो, आप इनसे प्यार करो। जिस तरीके से ये आपको भूल नहीं पा रहे हैं, आपसे मूव ऑन नहीं हो पा रहे हैं, आप भी मूव ऑन ना हो। कहीं ना कहीं ऐसी इच्छाएं बहुत जोर पकड़ती हुई नजर आई है। भले ही अभी ये व्यक्ति आपसे छुपा रहे हैं कि ये व्यक्ति अभी स्टक है, ये व्यक्ति अभी कहीं ना कहीं फंसा हुआ है, ये, ये व्यक्ति शायद आपसे ये चीज़ें छुपा रहे हैं, पर इन्होंने आपसे और एक चीज़ छुपाई है कि ये इस स्टक एनर्जी से अब निकलना चाह रहे हैं। रिलेशनशिप की जो समस्याएं हैं उसका समाधान बनाने के लिए इसे, इस व्यक्ति को आपसे कुछ सजेशंस चाहिए, आपकी राय जानना चाहता है, आपका सपोर्ट चाहता है, आपकी मदद ये व्यक्ति चाहता है, क्योंकि इसे कहीं ना कहीं लग रहा है कि इस अकेले से नहीं हो पाएगा। क्योंकि अभी यहाँ पर एक और समस्या ये हो गई है कि आपको भी तो मनाना है, आपको भी तो समझाना है, आपको भी तो कन्विंस करना है, क्योंकि आपका भी तो दिल तोड़ दिया है इस व्यक्ति ने ना। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो चैलेंज की तरह जो है अब यहाँ पर इनके सामने खड़ी है। इस व्यक्ति की अवस्था या फिर रिकवर जिसे हम कहते हैं ना कि बीमारी के बाद रिकवर ठीक होने की जो अवस्था होती है, कहीं ना कहीं इसे लगता है कि वो रिकवर तभी हो पाएंगे जब आपके साथ आकर जुड़ेंगे या जब आपका प्यार इस व्यक्ति को नसीब होगा, जब आप इस व्यक्ति को समझोगे। रिकवर होना चाहता है ये व्यक्ति, कुछ सुधार चाहता है इस रिलेशनशिप में, कुछ सुकून चाहता है, कुछ मदद चाहता है। कहीं ना कहीं ऐसा दिख रहा है, मुझे इंट्यूशन आ रहा है कि ये एक ऐसा वक्त आया है जब एक्शन लिया जाए, जब कुछ किया जाए, रिश्ते को सुरक्षित बनाया जाए, आपको एक भरोसा दिलाया जाए, उस हर्डल से निकला जाए, उस ऑब्स्टिकल से, उस उन दीवारों को पार किया जाए। ऐसा लग रहा है कि वो समय बहुत नज़दीक आ चुका है इस व्यक्ति के।
कहीं ना कहीं खुद को भी बहुत ज़्यादा खुदगर्ज देखता है ये व्यक्ति। अपने स्वार्थ में या अपनी ही समस्याओं को बड़ा मानकर आपके प्यार को एक पल में, एक झटके में जो है मिटा देना, इस तरीके की खुदगर्जी ये व्यक्ति खुद के अंदर फील कर रहा है। साथ देने के बजाय जो मैंने हरकत की है या जिस तरीके से मैंने उसे ठुकराया है, क्या मैं यही हूँ? ये भी एक प्रश्न यहाँ पर आया है, क्या मैं यही हूँ? क्या इसी की वजह से किसी ने मुझ पर ट्रस्ट किया था, भरोसा किया था, उम्मीदें रखी थी? बहुत खास मानता है ये व्यक्ति आपको। आप खास हो, इसी वजह से इस व्यक्ति को आपसे प्यार हुआ। <clears throat> मुझे ऐसा लग रहा है गाइस कि इस व्यक्ति को बहुत स्ट्रिक्ट वार्निंग दी गई है। इस व्यक्ति के सामने लोगों ने बहुत कोशिश की है कि ये व्यक्ति आपसे बिल्कुल कॉन्टैक्टलेस हो जाए।
फिर भी इस व्यक्ति का आपके लिए जो झुकाव है या आपके लिए जैसा ये वो महसूस करता है ना, मुझे दिख रहा है कि ये व्यक्ति डेफिनेटली उन लकीरों से निकल आएगा। वो जो इससे हो सकता है कि बहुत सारे, अ, जो है प्रॉमिसेस लिए गए हैं कि आपके साथ, अ, जो है टोटल रिश्ता ख़त्म कर दे, आपको कभी अब जो है मुड़कर ना देखे, आपसे कभी ना मिले, आपसे बात ना करे, इस तरीके की चीज़ें नज़र आई है। पर मुझे नहीं लग रहा कि ये अब सुनेगा किसी की, क्योंकि इन्होंने एक बार नहीं, दो बार नहीं, कई बार लोगों की, अ, बातें सुनकर आपसे दूरी बनाई, फिर क्या हुआ? फिर भी ये व्यक्ति आपको, आपसे मूव ऑन नहीं हो पा रहा। तो समझ गया है आपका ये पर्सन, समझ गया है कि कर कर तो देख लिया, दूसरों की बातें सुनकर तो देख ली, दूसरों की मर्जी के हिसाब से सब कुछ तो मैंने करके देख लिया, फिर भी अगर मेरा दिल मजबूर है, मेरा दिल यदि उसे ही खोज रहा है, मेरा दिल उसे ही याद कर रहा है, मेरी कल्पनाएँ उसे ही तलाशती है, मेरी हसरतें उसी से जुड़ी हुई है, मेरी आदतें अगर उसी से जुड़ी हुई है, तो कोई किसी को कितना कंट्रोल कर सकता है। आपसे यही ये व्यक्ति छुपा रहा है कि मैं तुम्हारे लिए, तुम्हारी जब बात होती है या तुम्हारी जब याद आती है तो मैं खुद को कंट्रोल नहीं कर पाता, तो दूसरे मुझे क्या कंट्रोल करेंगे। अल्फ़ाबेट ए आया है, नंबर, अ, सिक्स आया है निकलकर, नंबर सेवन आया है निकलकर, नंबर एट आया है निकलकर। अभी तो आलम ऐसा दिख रहा है ना कि जो लोग इसे इस पर ज़बरदस्ती अप, अ, जो है ज़बरदस्ती करने की कोशिश कर रहे हैं, जो इसे आपसे अलग होने के लिए जो है ज़बरदस्ती कर रहे हैं, उन लोगों से ही इस व्यक्ति को अब नफरत सी हो गई है। आज कितने अल्फ़ाबेट्स आए हैं गाइज, आज अल्फ़ाबेट एम भी दिखा है। दिमाग को पीछे छोड़ती हुई candle wax reading आज निकल कर आई है, जहां पर मन प्यार हावी होता हुआ नजर आया है। एक ऐसा व्यक्ति जो जिंदगी के बहुत खराब समय से गुजर रहा है, पर फिर भी ये व्यक्ति कोशिश में लगा हुआ है कि मूव ऑन होने से अच्छा है, उसे भूलने से अच्छा है, उसके करीब चला जाया जाए, उसे अपना बनाया जाए। प्रॉब्लम्स आएंगी, उसका निपटारा हो जाएगा, हम उसे सॉल्व करेंगे। इस तरीके का एक संकल्प आज मुझे यहाँ पर बहुत अच्छा दिखा है गाइज। कुछ कर गुजरने की, रिश्ते को जिसे शुरुआत तो की गई, अंत तक पहुंचाया नहीं गया, इस रिश्ते को कहीं ना कहीं अंत तक ले जाने की एक चाहत वाला व्यक्ति आज आपके सामने आकर कन्फेस ये कर रहा है कि मैं खुदगर्ज हुआ था पर खुदगर्ज अब नहीं हूँ। मैं तुमसे अलग होने की कोशिश कर रहा था पर हो नहीं पा रहा हूँ। तुम्हारे लिए आज भी मेरे अंदर बहुत मासूम सी भावनाएं हैं। मेरी निगाहें तुम्हें कभी गलत देखती ही नहीं। मैं तुम्हारे बारे में कभी कुछ बुरा सुन ही नहीं सकता। शायद देखो फिर से काला ड्रॉप गिरा है यहाँ पर। ऐसा लग रहा है कि आपके बारे में बहुत जली कटी या आपके बारे में बहुत बुरे शब्द प्रयोग हुए हैं, किसी ने इनसे कहा, कहा है आपके बारे में, ऐसा लग रहा है। आपकी छवि को बदनाम करने के लिए या आपको गलत दिखाने के लिए इस व्यक्ति के सामने कहीं ना कहीं आपकी इंसल्ट की गई है, पर ये व्यक्ति वो सारी चीज़ें सुनना भी पसंद नहीं करता, बर्दाश्त नहीं होता, क्योंकि इसने आपको उस निगाह से देखा है जहाँ पर आपका चरित्र, आपकी छवि, आपका प्यार सब कुछ मासूम है। मैंने कहा ना, बहुत सॉफ्ट कॉर्नर रखता है आपको लेकर। खफा उन लोगों से हो रहा है जो कोशिश कर रहे हैं कि आप दोनों के बीच की दूरी जो है वो और बढ़ जाए, आपके पर्सन आपसे नफरत करने लगे, आपके पर्सन आपके बारे में सोचना तक छोड़ दे। हाफ मून भी दिख गया आज फिर से मुझे, ये ये देखिए यहाँ पर। नफरत उनसे है, आपसे तो नहीं। आपके साथ या आपके लिए तो हर पल हर वक्त इनका प्यार इंक्रीज हो रहा है, बढ़ रहा है। आपके लिए घट कुछ नहीं रहा, आपके लिए यहाँ पर माइनस कुछ नहीं हो रहा।
कल्पना बहुत करता है, ये आपको रोते हुए देखता है, इसे ऐसा महसूस होता है कि आप रो रहे हो, आप बहुत उदास हो, आप अकेले हो। ये सारी चीज़ें ये व्यक्ति महसूस करता है और आपसे भी यही कहना चाह रहे हैं कि बिल्कुल मेरा हाल भी वही है। अल्फ़ाबेट के निकल कर आया है। कहीं ना कहीं रास्ता निकल रहा है गाइस। आज की कैंडल wax reading में दिखा है मुझे कि रास्ता ये व्यक्ति किसी भी तरीके से निकाल कर आप तक पहुंचने की कोशिश नहीं कहूँगी, फैसला लेकर आ रहा है। गाइस चलिए इतना ही निकल कर आया है जितना दिखा। अब ये जो है ये हमारा कैंडल बॉल भी भर चुका है ऑलमोस्ट, अब इसमें ज़्यादा हम क्लैरिटी नहीं ढूंढ पाएंगे। आ, तो अब हम tarot से रीडिंग करेंगे और इस रीडिंग को और क्लैरिफाई करने की कोशिश करेंगे। आज की जो रीडिंग निकल कर आई है वो आ, उन लोगों के लिए निकल कर आई है जिसे कहीं ना कहीं फंसाया गया है, जिसे रोका जा रहा है या जिसे जिसके सामने चुनने को लिए चुनने के लिए कहा गया है कि आप या तो उसे उन्हें चुन लो या आप हमारे साथ रह लो। कहते हैं ना कि वो लकीर खींच दी गई है इस व्यक्ति के सामने। ऐसे लोगों के लिए आज की रीडिंग निकल कर आई है जिनका रास्ता खुला है, साफ है, कोई रोक टोक नहीं कर रहा। आपके पर्सन खुद अपनी इच्छा से, अपनी मर्जी से निकल कर गए हैं। शायद उनके लिए ये रीडिंग ज़्यादा मैच ना हो। ये रीडिंग बंधन, बाधाएं, रुकावटें जो दूसरों द्वारा उत्पन्न की गई है आप दोनों के रिलेशनशिप में, उनके साथ ज़्यादा मैच होगी। समझ रहे हो? तो चलिए अब और क्लैरिटी हम tarot से करते हैं। आप तब तक पॉजिटिव एनर्जी में रहिए guys. Hey guys, welcome back. तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हमारी रीडिंग कुछ tarot से, कुछ मैसेजेस से, कुछ गाइडेंस से। देखते हैं कि आपके पर्सन आखिर आपसे क्या छुपा रहे हैं। सबसे पहले आज मैं रीडिंग की शुरुआत मैसेज से ही करने वाली हूँ। ढेर सारे मैसेज हम निकालेंगे अलग अलग डेक से और इन और क्लैरिटी जानने की कोशिश करेंगे कि आपके पर्सन आखिर रियलिटी में सच्चाई से आ, वो चीज़ें क्या हैं जो बता नहीं पा रहे हैं या कोशिश कर रहे हैं कि आपसे छुपा जाए।
हैंड रिटन मैसेज पहले पिक करूंगी, उसके बाद कुछ और डेक का इस्तेमाल करूंगी, उसके बाद tarot से भी कुछ कार्ड्स निकालेंगे। अच्छा, पहला जो मैसेज इनकी तरफ से आया है, मैं दूर हूँ क्योंकि मैं मजबूर हूँ। तो जिस चक्रव्यूह की बात मैंने आपसे कही थी, जिस लक्ष्मण रेखा की बात मैंने आपसे कही थी, एक लकीर की बात मैंने आपसे कही थी कैंडल वैक्स करते वक्त कि कुछ तो है जिसकी जो वजह बनी हुई है इनकी दूरी के पीछे की वजह पर आ, निकलने का रास्ता इन्होंने डेफिनेटली ढूंढा है। ये व्यक्ति आ, उस रास्ते की तरफ चल रहा है, ये भी हमें दिखा था। कुछ आ, बहुत ही ख़ास ये व्यक्ति करना चाह रहा है क्योंकि दूर हो पाना आपसे इस व्यक्ति के लिए मुश्किल हो रहा है। I need your arms to cry. तो ये व्यक्ति कह रहे हैं कि कंधों की ज़रूरत है, आपके सहारे की ज़रूरत है। शायद मैंने आपसे ये भी कहा था कि ये व्यक्ति आपसे कुछ मदद मांग रहा है या मदद मांगना चाह रहा है, कुछ सजेशंस या कुछ हेल्प ये व्यक्ति आपसे लेने की कोशिश ये व्यक्ति डेफिनेटली करेंगे। तो ये कह रहे हैं कि मुझे तुम्हारी आज कंधों की सख्त ज़रूरत है ताकि मैं उस पर जो है अपने आप को समर्पित कर सकूं। ये व्यक्ति आपके साथ आकर, आपके पास आकर रोना चाह रहा है। ये व्यक्ति अपने मन के सारे गमों को आपके कंधों पर ही जो है भुलाना चाह रहा है। तो इस व्यक्ति को आपकी ज़रूरत महसूस हो रही है गाइज। कब मिल पाऊंगा तुमसे दोबारा? तो ये कह रहे हैं कि आपसे अब दोबारा कब मुलाकात होगी। मिलने की बेताबी कहीं ना कहीं इस व्यक्ति के अंदर है, चाहत है आपको देखने की, आपको सुनने की, आपको महसूस करने की। तो ये व्यक्ति आपके पास आकर आपसे मिलना भी चाह रहे हैं, आपके कंधों पर सर रखकर ये व्यक्ति रोना भी चाह रहे हैं और साथ ही साथ आपसे ये भी कह रहे हैं कि मैं अगर आज तुमसे दूर हूँ तो उसके पीछे कोई ना कोई बहुत बड़ी मेरी मजबूरी है जिसे अगर तुम समझ सको तो बहुत अच्छा होगा या बहुत बेहतर होगा। एक और देखते हैं, तुम मुझे कभी समझ नहीं पाओगे। तो ये व्यक्ति थोड़ा सा मन के अंदर दर्द भी लिए हुए है कि आप शायद इस व्यक्ति को समझने की कोशिश नहीं कर रहे हो या इसने आपको बताने की या समझाने की कोशिश की है, पर शायद आप इस व्यक्ति के उस प्रॉब्लम को, उस मजबूरी को आ, समझ नहीं पाए किसी कारणवश। तो इस बात का थोड़ा सा दर्द या तकलीफ इसके अंदर डेफिनेटली नजर आई है। चलिए कुछ और मैसेजेस यहाँ से लेंगे।
ये कह रहे हैं शायद आपको इस बारे में जानकारी है या नहीं, ये व्यक्ति आपसे ये बात भी छुपा चुके हैं कि इन्होंने कई अपने खास दोस्तों से, अपने कुछ मिलने वाले साथियों से आपका जिक्र इन्होंने डेफिनेटली किया है, अपनी प्रॉब्लम के बारे में बताया होगा, आपके और इनके रिलेशनशिप के प्रॉब्लम के बारे में बताया होगा, किस वजह से आप दोनों अलग हुए हो इस बारे में शायद आपसे तो छुपा गए हैं पर दोस्तों से छुपा नहीं पाए हैं। और ये कह रहे हैं कि मैंने तुम्हारे बारे में कुछ खास दोस्तों से जिक्र किया है, मैंने तुम्हारे बारे में आ, कुछ लोगों से जो है अपने दोस्तों से जो है तुम्हारे बारे में मैंने बता रखा है। तो कुछ बातें यहाँ पर डेफिनेटली फ्रेंड्स सर्कल में इनके बहुत ही कुछ मिलने वाले जो दोस्त होते हैं, दिल के करीब जो दोस्त होते हैं, सीक्रेट्स जिसके साथ शेयर किया जा सकता है, ऐसे दोस्तों के साथ इन्होंने आपके बारे में जिक्र किया हुआ है, बात की हुई है। You make me feel things I have never felt before. तो ये कह रहे हैं कि शायद तुम वो व्यक्ति हो मेरे जीवन में आ, जिसके साथ मुझे वो वो एहसास होता है या ऐसा मैं महसूस करता हूँ जो कभी किसी और के साथ मैंने फील किया ही नहीं। हर इंसान में आ, में जो है आ, वो दोस्ती या वो प्यार हर किसी को मिलता नहीं है। कुछ खास लोग ही होते हैं जो हमें आ, अपनापन दिखाता है या अपनेपन का एहसास कुछ खास लोगों के साथ ही हमें होता है। तो ये व्यक्ति उन लोगों में से है जिसे आपके पास आकर या आपके साथ रहकर या आपके साथ रिलेशनशिप में रहकर कुछ अलग सा एहसास होता है जो इसने कभी किसी और के साथ महसूस नहीं किया है। तो बहुत बड़ी बात आ, ये व्यक्ति कह रहे हैं। एक और देखते हैं मैसेज क्या है। I want to talk to you but I am just scared. देखो मैंने कहा था ना कि छुपाना जो है वो इस व्यक्ति के अंदर से निकली हुई आवाज़ नहीं है। ये व्यक्ति तो बोलना चाह रहा है गाइस, ये व्यक्ति तो आपसे कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं, दिल खोलकर अपने मन का जितना भी दर्द है या जो भी ये व्यक्ति फील करता है आपको लेकर, वो आपके सामने आकर बताना तो चाह रहा है, पर बहुत डरा हुआ है, घबराया हुआ है। घबराहट इस व्यक्ति के अंदर है, शायद आपको लेकर है या किसी चीज़ को लेकर है, पता नहीं, पर कुछ तो डर है जो इस व्यक्ति को रोक रहा है आपसे कांटेक्ट में आने में या फिर आपसे बात करने में। थोड़ी सी हिचकिचाहट वाली भावना जो है यहाँ पर निकल कर आई है। चलिए यूनिवर्स की तरफ से देखते हैं क्या है। यूनिवर्स ये व्यक्ति क्या छुपा रहे हैं, जरा हमें खुलकर बताइए।
We are the world number ten की एनर्जी बहुत ही खूबसूरत मैसेज यूनिवर्स की तरफ से आया है। कहीं ना कहीं आपके पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है, आपके साथ बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं ये व्यक्ति। मन, मन से ये व्यक्ति महसूस करता है कि तुम मेरी दुनिया, तुम मेरा सब कुछ हो, तुम्हारे साथ मेरा, अ, जीवन का हर पल अगर व्यतीत करने को मिले तो मेरे, मेरे से बढ़कर खुशनसीब इंसान कोई नहीं हो सकता। वी आर द वर्ल्ड का मतलब क्या होता है? बस बात खत्म, हर चीज़ खत्म। इस व-, इस शब्द के आगे और कुछ है ही नहीं। दुनिया, वर्ल्ड कितना बड़ा होता है आप जानते ही हो, तो इस व्यक्ति के लिए आप भी उतना ही, उतने ही मायने रखते हो। इस व्यक्ति के लिए आप भी इनकी पूरी की पूरी दुनिया हो जिसमें इसने बहुत सारे सपने देख रखे हैं। और साथ ही साथ यूनिवर्स का ये मैसेज इसलिए आया है, कहीं ना कहीं यूनिवर्स भी आपसे ये दिलासा या आपको ये भरोसा दिला रही है कि ये व्यक्ति वो है जिसके साथ आपकी दुनिया बसने वाली है, ये व्यक्ति वो है जिसके साथ आपका घर बसने वाला है। इस व्यक्ति को अगर आप समझ पाओ, इस व्यक्ति की चुप्पी को या खामोशी को अगर आप समझ पाओ, तो आपको नजर आएगा कि इस व्यक्ति ने, अ, जो है किसी न किसी बहुत बड़े ही इश्यू की वजह से या किसी न किसी बहुत बड़े प्रॉब्लम की वजह से ही आपकी इस दुनिया से बाहर निकलने का फैसला लिया था। पर बंधन इतना अटूट है, इतना ज़्यादा आप दोनों का पावरफुल कनेक्शन है कि जुदाई आ जाए, आप दोनों के बीच में बहुत सारी प्रॉब्लम क्यों ना आ जाए, इश्यूज आ जाए, फिर भी जो है आप दोनों का कनेक्शन कभी भी टूट नहीं सकता। आप लोग एक ना एक दिन एक होकर ही रहोगे। ये यूनिवर्स का जो है एक आपको जो है वादा है गाइज, ये यूनिवर्स आपसे वादा कर रही है और आपके पर्सन खुद ये कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी, अ, जो है हम शब्द का इस्तेमाल हो चुका है, वी शब्द का इस्तेमाल ऑलरेडी यहाँ पर हो चुका है। साइकिल भी दिखता है वी आर द वर्ल्ड के इस कार्ड से कि कहीं ना कहीं साइकिल इतना गहरा है आप दोनों के बीच में कि उस साइकिल से निकलना थोड़ा सा असंभव है आप दोनों के लिए। जुड़ ही जाओगे कैसे भी करके, चाहे फासले आ जाए, कुछ भी हो जाए। इनर वॉइस नंबर टू की एनर्जी भी निकल कर आई है, नंबर टू भी खास हो सकता है। तो इनर वॉइस का मतलब यही है कि बिल्कुल अंत, अ, अपने अंतरात्मा की आवाज़ को ये व्यक्ति सुनने वाला है जो अब तक इसे इग्नोर कर रहा था, क्योंकि कई लोग करते हैं, मन से पता है कि प्यार है, मन से पता है कि ये मेरी दुनिया है, मन से पता है कि इस व्यक्ति को अपना बनाना है, सब कुछ जानते हुए भी कभी-कभी इंसान अंधाधुंध, अ, फैसला लेता है, सब कुछ जानते हुए भी, अ, भ्रम में रहने की कोशिश करता है, अ, प्यार को इग्नोर करने की कोशिश करता है, प्यार से दूर भागने की कोशिश करता है। पर कहीं ना कहीं ईश्वर आपसे कह रहे हैं कि आपके व्यक्ति, अ, जो है अब थोड़े से बदले हैं, ये व्यक्ति अब अपने, अपने, अ, सूझबूझ से काम लेने वाले हैं, ये व्यक्ति अपनी आत्मा की बातों को सुनने वाले हैं। और इसकी आत्मा में क्या है, इसकी आत्मा में तो यही तो है ना कि तुम मेरी दुनिया हो। और जो इंसान किसी की दुनिया है उस इंसान से वो कब तक दूर भाग सकता है या दूर कब तक दूरी बनाकर कब तक रह सकता है, नहीं रह पाएगा। ये व्यक्ति अपने मन की आवाज़ सुनेगा और मन की आवाज़ से निकली हुई जो भी सच्चाई है उसी फैसले पर ये व्यक्ति डेफिनेटली चलेगा।
बॉटम ऑफ द डेक में सक्सेस की एनर्जी आई है। नंबर सिक्स का ये कार्ड आया है जो ये बताता है कि भले ही अभी आपके पर्सन थोड़ा सा असमर्थ है, अभी आपके पर्सन थोड़ा सा आपको अपनी दुनिया में लेकर नहीं आ पा रहे हैं, अपनी दुनिया में आपके लिए जगह नहीं बना पा रहे हैं, पर ये रिलेशनशिप सक्सेसफुल होकर ही रहेगी। ये मेरा नहीं, ये आपके पर्सन का नहीं, बल्कि ये तो ऊपर वाले का वादा है जो इस रीडिंग में निकल कर आया है, वो भी बॉटम ऑफ द डेक में कि सक्सेसफुल रिलेशनशिप डेफिनेटली होगी। कार्मिक कनेक्शन है या फिर <clears throat> साइकिल का कुछ चक्कर है, है ना, तो वो भी खत्म होगा और एक ना एक दिन आप दोनों का जो प्यार है वो प्यार दुनिया के सामने भी आएगा। और आप लोग जो अब तक अपने आप को हारा हुआ महसूस कर रहे हो, बिल्कुल नहीं, हार नाम की चीज़ आप दोनों के रिलेशनशिप में है ही नहीं, क्योंकि इस रिलेशनशिप को, अ, ग्रोथ की तरफ बढ़ना है, प्रॉस्पेरिटी की तरफ बढ़ना है, सक्सेस की तरफ बढ़ना है, शांति की तरफ बढ़ना है और फाइनली अंजाम होने वाला है। आप दोनों यही कह-, कहने वाले हो अंत में जाकर कि हम दोनों आखिर में एक दूसरे की दुनिया बन ही गए, है ना। तो ये कॉन्फिडेंस रखो गाइस, क्योंकि ईश्वर को ये कॉन्फिडेंस नजर आया है आपके अंदर, आपके पर्सन के अंदर। चलिए अब TAROT से भी कुछ कार्ड्स हम लेंगे। नाइन ऑफ अर्थ, देखिए पहला ही कार्ड आपके लिए निकल कर आ गया है। आपके पर्सन आपसे क्या छुपा रहे हैं? आपके पर्सन तो आप में अपना जीवन साथी देख रहा है। ये व्यक्ति तो आपको अपना बनाने की कल्पना कर रहा है। ये व्यक्ति बिल्कुल ये नहीं चाह रहा कि आप इनसे अलग हो जाओ। ये व्यक्ति, अ, जानता है कि आप उन लोगों में से हो जो हर किसी के लिए नहीं बने हो। आप उन लोगों में से हो जो सब कुछ होते हुए भी बस इनके लिए बनाए गए हो। इस व्यक्ति को आपके अंदर अपना बेटर हाफ नजर आता है। इस व्यक्ति को आपके अंदर अपना, अपना लाइफ पार्टनर नजर आता है। अपने जीवन का, अपने शरीर का आधा हिस्सा ये व्यक्ति आपको मानता है। जानता भी है ये व्यक्ति कि आप पर इनका ही हक है और ये हक ये कोई छीन ले, इनसे कोई छीन ले, ये उससे बर्दाश्त भी ये व्यक्ति नहीं कर पाता, क्योंकि नाइन ऑफ पेंटिकल्स गुणों से भरपूर परिपूर्ण एक इंसान होता है, अ, जिसमें, अ, दुनिया को जीतने की काबिलियत होती है। अगर थोड़ा सा टैलेंट का इस्तेमाल कर लिया जाए, अगर अपने आप को थोड़ा सा, अ, अपने ऊपर अगर ध्यान दे दिया जाए, तो आप उन लोगों में से हो जो कुछ भी कर गुजर सकते हो और अपनी लाइफ को बेटर बना सकते हो, अपनी लाइफ को अच्छा बना सकते हो। अ, आप पैसे कमाने में उतने ही माहिर हो, आप दिमाग चलाने में उतने ही माहिर हो, आप घर परिवार या एक अच्छा जीवन साथी बनने में भी उतना ही माहिर हो। यानी कि माहिरों वाला कार्ड होता है जो अभी तक सिंगल है, जो अभी तक किसी का हो नहीं पाया है या जिसको अभी तक किसी ने हासिल नहीं किया है। तो इस व्यक्ति की तमन्ना भी यही है कि ये सिर्फ आपको हासिल करे और आपको कोई और हासिल ना कर पाए। ये इस व्यक्ति की इच्छा है, हसरत है, तमन्ना है, सपना है कि नाइन ऑफ पेंटिकल्स मुझे ही मिलना चाहिए, क्योंकि ये खूबियों वाला एक पर्सन होता है। तो देखो पहला ही कार्ड आपके बारे में आया है, आपकी, आपकी प्रशंसा कह लीजिए या आपकी अच्छाई कह लीजिए, आपके गुणों की तारीफ कह लीजिए, ये व्यक्ति करता है, डेफिनेटली करता है।
कभी शायद इस व्यक्ति ने आपको इस बारे में बताया है या नहीं है, पर ये व्यक्ति बहुत अप्रिशिएट करता है, आप जैसे हो जो हो, इन्हें बहुत भाते हो, इन्हें बहुत पसंद आते हो गाइस। मैसेंजर ऑफ एयर का कार्ड आया है। ये बहुत ही खूबसूरत मैसेज आपके पर्सन ने भेजा है, जो गति को दिखाता है, स्लोनेस से निकलकर आगे स्पीड में भागने को दिखाता है, जीत की ओर बढ़ने को दिखाता है। जैसे कि हम हवा को नहीं रोक सकते, आप जानते हो ना कि हवा को ना कोई देख सकता है ना रोक सकता है, है ना। उसी तूफान या उसी रफ्तार में ये व्यक्ति आपकी ज़िंदगी में आना चाहता है और चाहत इसकी ये है कि आपको हासिल कर ले। ये जीतने की एनर्जी होती है और ये होता है आपको, आपके, आपको पसंद करने की एनर्जी, आपको लाइक करने की एनर्जी, आपको अपना बनाने की एनर्जी। तो देखो अपने नाइन ऑफ पेंटिकल्स के पास ये व्यक्ति रफ्तार से आना चाह रहा है। बस आपसे यही कह रहा है कि जितना भी अब तक मैं लेट हो चुका हूँ, मैं बहुत देर कर चुका हूँ, मैंने बहुत समय ले लिया है, पर उतना समय अब मैं नहीं लेना चाहता। मैं तुम्हें बस ये संदेश पहुँचाना चाहता हूँ कि जिस तरीके से हवा को हम देख नहीं सकते, उसी तरीके से मैं भी किस दिन तुम्हारी ज़िंदगी में आ जाऊँगा। तुम्हें, तुम जो है अचंभित हो जाओगे, तुम शॉक्ड हो जाओगे जब तुम मुझे अपने पास, अपने करीब महसूस करोगे। तो इस तरीके से ये व्यक्ति अननोइंगली, यानी कि बिना बताए या बिना आपसे संपर्क किए, ये व्यक्ति अचानक से जो है आपकी ज़िंदगी में आएगा और आपको महसूस होगा तब जब ये व्यक्ति आपके सामने होगा। इस रफ्तार से ये व्यक्ति आपकी ज़िंदगी में आ रहा है और यही मैसेज आपको इन्होंने भेजा है दैट स्लो नहीं, अब बस स्पीड इस रिलेशनशिप में चाहते हैं। सेवन ऑफ अर्थ का कार्ड यहाँ पर सेवन ऑफ पेंटिकल्स की उम्मीदों भरी एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है। एक व्यक्ति है जो <clears throat> अपने इस रिलेशनशिप में जब भी देखता है तो यही पाता है कि मैंने क्यों नहीं किया, मैंने काम क्यों नहीं किया, मैंने इस रिश्ते को बचाने के लिए कुछ क्यों नहीं किया, आ, मैंने अपना एफर्ट तो लगाया पर क्या वो काफ़ी था, है ना। इस रिलेशनशिप को मैंने कैसे यहाँ पर रोक दिया है। तो एक व्यक्ति है जो चिंतित है, एक व्यक्ति है जो अपने बीते हुए समय को या बीते हुए एफर्ट को, इन्वेस्टमेंट को देख तो रहा है और जितना देख रहा है उतना ही ये महसूस कर रहा है कि अब थोड़ा सा अगर एफर्ट लगा दिया जाए तो ये रिश्ता आगे बढ़ सकता है। यानी कि उम्मीद यहाँ पर ख़त्म नहीं हुई है इस व्यक्ति की और ये व्यक्ति अपने उस इन्वेस्टमेंट में वापस लौटना चाहता है और लौट कर जो है कुछ ऐसा बेहतरीन करना चाहता है जिससे ये रुका हुआ रिश्ता आगे बढ़ जाए। ठीक है, तो इसको इस रिश्ते में बहुत सारी ख्वाहिशें हैं, उम्मीदें हैं, क्योंकि ये अपना इन्वेस्टमेंट डूबता हुआ देख रहा है। इसे लग रहा है कि डूब चुका है, मेरा ये रिलेशनशिप डूबने की कगार पर है, अगर मैंने अब कुछ नहीं किया तो शायद बहुत देर हो जाएगी। तो उम्मीदें इस व्यक्ति की यहाँ पर रिलेशनशिप के ग्रोथ को लेकर नजर आई है, पॉजिटिव एनर्जी नजर आई है बहुत ज़्यादा।
थ्री ऑफ एयर यानी कि थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है। कहीं ना कहीं ये व्यक्ति जो है थर्ड पार्टी से भी ग्रसित ऐसा नजर आता है कि थर्ड पार्टी भी आप दोनों के संबंध में आई है। थर्ड पार्टी ने जो है आपके पर्सन का को इस्तेमाल करके आपके मन को छलनी किया है या आपको हर्ट किया है। पर ये आपको समझना है कि ये व्यक्ति बहुत उदास है अभी, बहुत ज़्यादा ये व्यक्ति गंभीर है, क्योंकि दिल का मामला है, दिल में असर हुआ है। आपका आपका साथ का जो रिलेशनशिप है या आपको खोना या आपको गंवाना जो यहाँ पर नजर आया है ना, वो इस व्यक्ति को थोड़ा सा दर्द दे रहा है। और दर्द यहाँ पर सिर्फ आपके वजह से नहीं है, यहाँ पर दर्द है खुद के कर्मों की वजह से, यहाँ पर दर्द है आपको लॉस किया है उसकी वजह से, यहाँ पर दर्द दर्द है थर्ड पार्टी की वजह से। थर्ड पार्टी से भी जो है ये व्यक्ति बहुत नाखुश अवस्था में चल रहा है, थर्ड पार्टी ने भी इनको बहुत हर्ट किया है ऐसा दिख रहा है। तो ये व्यक्ति कहीं का नहीं रहा ऐसा महसूस कर रहा है, बिल्कुल ब्रोकन हार्ट है। ब्रोकन हार्ट वाली एनर्जी होती है थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, जिसको बिल्कुल भी आराम सुकून चैन नहीं है, चैन तो बिल्कुल है ही नहीं इस शख्स के अंदर, ऐसी अवस्था है। तो हार्ट चक्रा की भी जो है थोड़ी सी ब्लॉकेजेस वाली समस्या नजर आई है। अब एक और लास्ट निकालेंगे, उसके बाद और मैसेजेस मैं आपके लिए लेने वाली हूँ। <clears throat> एम्प्रेस, तो <clears throat> एम्प्रेस का कार्ड यहाँ पर आ चुका है और ये व्यक्तित्व आपकी है, आप जानते हो ये आप हो जो हर मायने में इस व्यक्ति के साथ जुड़े हुए हो। एक तो कहीं ना कहीं जीवन चक्र के साथ जुड़ गए हो, दूसरा भाग्य के साथ जुड़ गए हो, तीसरा जीवन साथी की हैसियत से इस व्यक्ति के साथ आप जुड़े हुए नजर आते हो। कहीं ना कहीं इस व्यक्ति की कल्पना में आप सर्वश्रेष्ठ हो, आप सबसे अच्छे हो, आप सबसे महान हो, आप एक ऐसे व्यक्ति हो जो जिसे इस व्यक्ति ने बहुत सारे दर्द दिए हैं, बहुत सारे चोट इस व्यक्ति ने आपको पहुंचाए हैं। इसके बावजूद भी आपने सहा है, आपने बर्दाश्त किया है, आपने जो है इस व्यक्ति के सामने कभी आवाज़ नहीं उठाई, कभी इस व्यक्ति के बारे में बुरा नहीं बोला, कभी इस व्यक्ति को चोट देने की कोशिश नहीं की। हालांकि ये व्यक्ति आपको बार बार ये तीन तलवारों वाला यानी कि दूसरों की वजह से आपको दर्द पहुंचाते आए हैं, पर ये व्यक्ति आपकी इस बात को, इस अच्छाई को भी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा सम्मान करते हैं और चाहते हैं कि कहीं ना कहीं जिस व्यक्ति की कल्पना ये मैरिज के लिए कर रहा है उसी के साथ जो है ये व्यक्ति अपने बच्चों तक की कल्पना करता हुआ नजर आया है, प्रेगनेंसी की कल्पना करता हुआ नजर आया है। आपके इसे लगता है ना कि आप जैसे गुणवान व्यक्ति के साथ अगर इनके जो है फ्यूचर किड्स होते हैं, इनके फ्यूचर बच्चे होते हैं तो वो भी बहुत सहनशील होंगे, आपके जैसे होंगे। तो इस तरीके की एक एक you know family create ये व्यक्ति करना चाह रहा है, एक फैमिली आपके साथ बनाने की कल्पना कर रहा है। और ये कहीं ना कहीं सत्य भी है, क्योंकि भाग्य जब जुड़ जाता है किसी इंसान का किसी के साथ तो देर सवेर थोड़ा सा समय लगे या थोड़ा सा लेट लतीफ़ी हो, थोड़े से अड़चन क्यों ना आए, पर भाग्य फिर जो है रंग बदलता है और फाइनली एक दूसरे को एक दूसरे की दुनिया का हिस्सा बनना ही पड़ता है। तो इस ये व्यक्ति भी आपको अपना वही तकदीर, अपना गुड फॉर्च्यून, अपना गुड लक मानता है, आपको अपना लकी चार्म भी मानता है। तो बहुत ही खूबसूरत इस व्यक्ति के सोच है आपको लेकर। चले कुछ और देखते हैं यहाँ से मैसेज से, मैसेज में क्या है। फ्रीडम, कहीं ना कहीं आज़ादी नहीं, वही चक्रव्यूह, वही लक्ष्मण रेखा, वही समस्या, वही मजबूरी जिसका जिक्र शुरुआत से ही होता आया है, जो कैंडल वैक्स में भी निकल कर आया था, यहाँ पर भी इन्होंने मजबूरी का जिक्र किया था मैसेज में। तो देखो आज़ादी मिल रही है। आज़ादी किस चीज़ को लेकर है? क्योंकि अभी ये व्यक्ति आज़ाद नहीं है। क्यों आज़ाद नहीं है? आपको अपना बनाने की आज़ादी इस व्यक्ति को नहीं मिल पा रही है। आपके साथ जो है आपको अपना प्यार देने की आज़ादी इस व्यक्ति को नहीं दी जा रही है। आपको अपना भाग्य मानता तो है, पर अपने भाग्य से जोड़ने का जो है फैसला ये व्यक्ति ले नहीं पा रहा है। पर वही आज़ादी, वही फ्रीडम जो इससे छीन ली गई है, वो फ्रीडम इस व्यक्ति को डेफिनेटली एंजल्स दे रही है, क्योंकि यहाँ पर एंजल का कार्ड ऑलरेडी फ्रीडम की एनर्जी आ चुकी है। जब तक इंसान स्वतंत्र नहीं होगा वो वो अपने मन मुताबिक फैसले नहीं ले पाएगा। साथ ही साथ इस व्यक्ति ने तो अब अपने मन मन की आवाज़ को भी सुनना स्टार्ट कर दिया है। तो बहुत जल्दी मैं देख रही हूँ कि ये रिश्ता भी मजबूरी से आज़ाद होगा, ये रिश्ता तकलीफ़ों से आज़ाद होगा, ये रिश्ता कर्मा से भी आज़ाद होगा, क्योंकि साइकिल भी यहाँ पर दिखा है जो एंड होगी डेफिनेटली। तो फ्रीडम यहाँ पर इस रिलेशनशिप में आ रही है। देखो वही जो मैंने थोड़ी देर पहले कहा था, एम्प्रेस की जो एनर्जी आई है, आपके साथ अपना परिवार ही नहीं, आपके साथ आप जैसे ही बच्चे ये व्यक्ति एक्सपेक्ट कर रहा है। आप, क्योंकि इसे पता है कि संस्कार जो आपके अंदर है, जो गुण आपके अंदर है, वही चीज़ें आपके बच्चों के अंदर भी होगी। तो कहीं ना कहीं एक फैमिली आपके साथ चाह रहा है गाइज, एक्सपेक्ट कर रहा है। और मैं जानती हूँ कि डेफिनेटली इसकी ये इच्छा डेफिनेटली पूरी होगी, ईश्वर पूरी करेंगे, क्योंकि ये व्यक्ति कहीं ना कहीं आ, सच्चे मन से <clears throat> चाह रहा है कि ईश्वर इनको जो है इनकी झोली में आपको दे दे। ये व्यक्ति यही प्रार्थना कर रहा है। गाइज हम जब बार बार ईश्वर की ईश्वर की रीडिंग या फिर कह लीजिए कि ईश्वर का नाम लेकर रीडिंग कह, करते हैं ना कि ईश्वर चाह रहे हैं, ईश्वर करेंगे, है ना, तो आपको भी उस ईश्वर पर भरोसा होना चाहिए, है ना। ईश्वर का नाम लेकर कोई भी कभी झूठी रीडिंग नहीं करता, आप जानते हो इस बात को। तो आपको भी भरोसा रखना है। अगर आपके भाग्य में ये व्यक्ति है तो डेफिनेटली ये जो इच्छा इस व्यक्ति की है वो डेफिनेटली पूरी होगी। आपके साथ परिवार और बच्चों तक का जो है ये व्यक्ति सोच कर बैठा हुआ है जो आपसे छुपा रहा है। चलिए और मैसेज हम देख लेते हैं। बिलीव एंड सक्सीड नंबर छः का कार्ड बार बार आता है आपकी एनर्जी में, जो ये संकेत करती है कि आपके ट्रस्ट सिस्टम में थोड़ी सी प्रॉब्लम है। आप यकीन नहीं कर पा रहे हो, आप खुदा पर भरोसा नहीं कर पा रहे हो, आप अपने रिलेशनशिप पर कभी नेगेटिव सोचते हो, कभी पॉजिटिव सोचते हो, कभी आशावादी हो जाते हो, कभी निराशा से भर जाते हो। कहीं ना कहीं डगमगाया हुआ आपका बिलीफ सिस्टम या ट्रस्ट सिस्टम नज़र आता है। तो ईश्वर आपसे बिल्कुल साफ शब्दों में कह रहे हैं, अगर सफल होना है तो भरोसा करना सीखो, उम्मीद रखना सीखो, है ना। दिल के अंदर बहुत सारा इफ़ बट नो जैसे जो है प्रश्न रखकर अगर आप भरोसा कर रहे हो तो वो किसी काम का नहीं है, वो बेकार है। तो अगर सक्सेसफुल होना चाहते हो, क्योंकि सक्सेस है आपके रिलेशनशिप में ना, सक्सेस वाली स्टोरी है यहाँ पर, पर वो सक्सेस तभी होगी जब आपको भरोसा होगा। ये व्यक्ति क्यों आपको पसंद करते हैं, चलिए देख लेते हैं। I love you because you are genuinely a good person. Number 47 की एनर्जी, नंबर चार और सात भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। आपको एक जेन्युइन यानी कि सच्चा इंसान मानता है ये व्यक्ति, इसी वजह से आपको पसंद करता है, आपको प्यार करता है ये व्यक्ति। कई लोग झूठ से रिश्ता शुरू करते हैं, कई लोग जो है झूठ पर रिश्ता ख़त्म कर देते हैं, कई लोग आ, कहते हैं ना कि रिश्ते के साथ कभी वफादार होते नहीं हैं, पर आप वो नहीं हो। इन इस व्यक्ति को पता है कि आप कुछ और ही हो। आप एक ऐसे इंसान हो जिसने शुरुआत से लेकर अंत तक सत्य का साथ दिया है, सच बोला है, जो सच है वही आपने कहा है, सच्चाई के लिए आप लड़े हो। तो जेन्युइन जो है आपको दिखता देखता है ये व्यक्ति की सच्चाई आपके अंदर है, कुछ मिलावट नहीं है आपके अंदर। तो इन चीज़ों को ये व्यक्ति बहुत पसंद करते हैं और इसी वजह से ये व्यक्ति आपको प्यार भी करते हैं।
You are my best friend. तो यहाँ पर कुछ बेस्ट फ्रेंडशिप का भी जो है किस्सा नंबर आया, नज़र आया है, सॉरी नंबर तेरह की एनर्जी है जो ये बता रही है कि बिल्कुल इस व्यक्ति के साथ आपका प्यार वाला रिलेशनशिप हो ना हो, पर एक अच्छा दोस्त आपके अंदर इसने हमेशा पाया है, देखा है, जिसने हर पल इस व्यक्ति की मदद की है, जिसने हर पल इस व्यक्ति को अच्छा रास्ता दिखाया है, जिसके साथ ये हमेशा कंफर्टेबल रहता था कुछ भी कहने के लिए या कुछ भी शेयर करने के लिए। तो ये कहते हैं कि तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो, और शायद इसी दोस्त को ये अपना जीवन साथी बनाना चाह रहा है। फ्रेंडशिप वाली एंगल यहाँ पर नजर आई है कि फ्रेंडशिप के बाद वाला आप दोनों का रिलेशनशिप हो सकता है कि पहले दोस्त बने, फिर आपकी अच्छाई, आपके गुणों को देखकर इस व्यक्ति ने प्यार किया और इस व्यक्ति ने आपको अपना जीवन साथी बनाने के बारे में भी जो है आपसे बातचीत हुई है। पर कहीं ना कहीं भाग्य का खेल है कि ये व्यक्ति आपसे दूर हो गया है, पर यही भाग्य है जो आपको ये व्यक्ति फिर से लौटा रहा है। पर ये व्यक्ति कह रहा है कि आप मेरे सबसे अच्छे दोस्त भी हो, जिसे मैं अपना जीवन साथी भी बनाना चाहता हूँ। तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग, ये वो बातें थी जो ये व्यक्ति आपसे छुपा रहे हैं। अब आई होप आपको समझ में आई है कि ये व्यक्ति कौन सी चीज़ें कहना चाह रहा है पर आपसे कह नहीं पा रहा, बशर्त इसने छुपा कर रखी हुई थी। तो बहुत सारी क्लैरिटी आपको मिली होगी आज की इस रीडिंग से। अगर रीडिंग समझ में आई है और आपके दिल को छूती है तो इस वीडियो को थोड़ा सा दोस्तों तक, अपनों तक पहुंचा दीजिए, शेयर कर दीजिए। इतना कहते हुए गाइज अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइज।